हेलो एवरीवन, जय हिंद। यदि आप भूतपूर्व सैनिक ex servicemen हैं तो आपका स्वागत है फ्रेंड्स हमारे इस चैनल में। इस वीडियो में फ्रेंड्स OROP-2 से रिलेटेड बहुत ही बड़ी खबर बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ बेल का आइकन को दबा दीजिए फ्रेंड्स। साथ ही में फ्रेंड्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में whatsapp group का लिंक मिल जाएगा, उसे जाके आप ज्वाइन कर लीजिए। उससे फ़ायदा ये होता है कि आपको जॉब की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती है। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में क्या है फ्रेंड्स। इस वीडियो में फ्रेंड निकल के आ रहा है कि मेजर जनरल सतबीर सिंह के द्वारा एक ट्वीट किया गया है और इसमें जो है OROP-2 से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट जानकारी मिल रही है हमें। चलिए देखते हैं इसको। OROP update के नाम से ये ट्वीट है। Review petition has been registered on 14 July 2022 in Supreme Court for chamber hearing. Same will be listed accordingly. Government application for extension of time of for 3 month filed on 9 June 2022, outcome is awaited. तो इसका मतलब ये निकल के आ रहा है कि जो हमारा OROP-2 का जो हमारा जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उसमें जो है सुधार करने के लिए एक रिव्यू पिटीशन डाला गया है मेजर जनरल सतबीर सिंह के द्वारा। जी हाँ, उनका कहना है कि जो ऑफिसर है उनको 2.67 फिटमेंट के आधार पर जो है OROP-2 का पैसा दिया जाए और साथ ही साथ जो है JCO और OR को भी मैक्सिमम बेनिफिट उसमें और दी जाए। तो ये पिटीशन इस, इसके लिए डाला गया है फ्रेंड्स। लेकिन बहुत सारे हमारे ex servicemen कंफ्यूज थे कि इससे क्या होगा कि हमारा जो OROP है वो लटा, लटक जाएगा, वो लंबे समय तक टल जाएगा। तो ऐसा कोई बात नहीं है, उसमें सुधार करने के लिए दिया गया है। और यहाँ पर देखिए 14 जुलाई 2022 को ये एक्सेप्ट कर लिया गया है, यानी फाइल कर दिया गया है। अब चेम्बर हियरिंग होगी। और यहाँ आप देख सकते हैं पूरा ये लिस्ट यहाँ पर दिया हुआ है सुप्रीम कोर्ट का। यहाँ पर देख लीजिए डायरी नंबर भी दी हुई है, यहाँ पर ईयर भी दिया हुआ है 2022। तो यहाँ पर जो है फ्रेंड्स चैम्बर हेयरिंग होने वाली है। चैम्बर हेयरिंग के बारे में बता दूं मैं फ्रेंड्स, तो सबसे पहले क्या होता है, कोर्ट में सबसे पहले फाइलिंग की जाती है कोई भी केस को, और उसके बाद एक जज और एक वकील मिलकर के उसको फैसला करते हैं कि वो आगे जो है सुप्रीम कोर्ट के जज के पास जाना चाहिए कि नहीं सुनवाई के लिए। तो अभी जो है चैम्बर हेयरिंग अभी होना बाकी है, यानी चैम्बर हेयरिंग में अभी जाने वाली है ये पिटीशन, और उसके बाद ही इस पर कुछ फैसला होगा। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर जैसे देख सकते हैं यहाँ पर रिसीव कर लिया गया है, डेट भी है। यहाँ पर इंडियन ex servicemen जो है मूवमेंट के द्वारा ये, अ, डाला गया है पिटीशन वर्सेस जो है यूनियन ऑफ इंडिया। यहाँ पूरा डिटेल दिया हुआ है फ्रेंड सुप्रीम कोर्ट के तरफ से। और दूसरी बात की जाए कि जो हमारा यहाँ 3 मंथ का जो दिख-, दिखा रहा है 9 जून 2022 को फील्ड किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, तो आपको पता ही होगा कि जो हमारा जो है डेट पार हो चुका है OROP-2 टेबल आने का और पेमेंट आने का। तो सरकार ने क्या किया है कि तीन महीने का और समय मांगा है कि हमें तीन महीने का समय और चाहिए ताकि हम इसका पेमेंट का भुगतान कर सकें। लेकिन अभी तक ये जो देख लीजिए आउटकम is awaited, यानी अभी तक जो है सुप्रीम कोर्ट में ये पेंडिंग पड़ा हुआ है कि ये डिसीजन कि अभी तक सुनवाई नहीं की चालू की गई है। जैसे ही कोई सुनवाई चालू की जाती है तो सबसे पहले आप।